Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, यहाँ पर हम पॉलिटी के ghatna chakra को डिस्कस कर रहे हैं। पॉलिटी के ghatna chakra पर आपकी ऑलरेडी काफ़ी सारी क्लासेस आ चुकी हैं और उनकी प्लेलिस्ट इसी चैनल पर बना दी गई है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर शुरू से लेकर आखिर तक सभी वीडियोस को देख सकते हैं। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं शासन प्रणाली। शासन प्रणाली से रिलेटेड जितना भी आपका प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछा गया है उन्हें हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लास्ट क्लास में हमने लगभग 40 क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया था, तो अगर आप इस क्लास को देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इस क्लास को ज़रूर देखें। यहाँ पर 40 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके थे और आज की क्लास में हम उससे आगे की बात करने वाले हैं। देखिए 40 क्वेश्चंस यहाँ पर आपके कवर हो चुके हैं, तो आज हम 41 से स्टार्ट करेंगे। आपको लास्ट क्लास को ज़रूर देखना है। फ्रेंड्स, ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको इसे अच्छे से कवर करना है। देखिए 41 क्वेश्चन है आपके सामने। कथन कहता है भारत में संघवादिता व्यवहारिक नहीं है। कारण कहता है भारत एक संघीय राज्य नहीं है। आपको बताना है यहाँ पर कौन सा सही आंसर होगा। सही आंसर आपका ऑप्शन सी है, ए सही है परंतु आर गलत है। एक बार फिर से देखिए, ए आपका यहाँ पर सही है और आर गलत है। ए कहता है कि भारत में संघवादिता व्यवहारिक नहीं है और आर कहता था कि भारत एक संघीय राज्य नहीं है, तो ये तो बिल्कुल स्टेटमेंट आपका यहाँ पर गलत हो जाता है, इसीलिए सही आंसर ऑप्शन सी होगा। 42 क्वेश्चन आपके सामने है। भारतीय राज्य राज्य व्यवस्था में निम्न में से कौन सी अनिवार्य विशेषता है जो यह दर्शाती है कि उसका स्वरूप संघीय है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, न्यायपालिका की स्वतंत्रता सुरक्षित है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भारतीय राज्य व्यवस्था में न्यायपालिका की स्वतंत्रता यह दर्शाती है कि उसका स्वरूप संघीय है। यहाँ पर आप इसे और अच्छे से समझ सकते हैं। देखिए, भारतीय राज्य व्यवस्था के संघीय लक्षणों में प्रमुख है लिखित एवं कठोर संविधान, संविधान की सर्वोच्चता, केंद्र एवं राज्यों में शक्तियों का वितरण, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, द्विसदनीय संसद। इनमें से न्यायपालिका की स्वतंत्रता का सुरक्षित होना संघीय प्रणाली की अनिवार्य शर्त है, क्योंकि न्यायपालिका के पास ही संविधान की व्याख्या की शक्ति होती है, ताकि संघीय संरचना में संविधान के मूलभूत प्रावधानों को केंद्र द्वारा एक पक्षीय रूप से परिवर्तित न किया जा सके। भारतीय संविधान के तहत केंद्र एवं राज्यों के बीच विवादों के संदर्भ में उच्चतम न्यायालय को आरंभिक अधिकारिता प्राप्त है। ज्ञातव्य है कि भारतीय संसद के उच्च सदन राज्यसभा में राज्यों के निर्वाचित प्रतिनिधि होना भी भारतीय राज्य व्यवस्था के संघीय स्वरूप को दर्शाता है। तथापि न्यायपालिका की स्वतंत्रता के लिखित संविधान के तहत सुरक्षित होने को ही प्रश्नगत विकल्पों में भारतीय राज्य व्यवस्था के संघीय स्वरूप को दर्शाने वाली अनिवार्य विशेषता मानना समुचित उत्तर होगा।
43 क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन एक भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, इकहरी नागरिकता। तो यह भारत भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है, जबकि केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा, पूर्ण रूप से लिखित संविधान और स्वतंत्र न्यायपालिका, ये सब संघीय लक्षण भारतीय भारत के संविधान के संघीय लक्षण हैं। और संघीय लक्षण कौन सा नहीं है? इकहरी नागरिकता। यहाँ पर आप देख सकते हैं एकहरी नागरिकता भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है। भारतीय संविधान में एकात्मक और संघात्मक दोनों ही विशेषताएं मौजूद हैं। भारतीय संविधान के संघात्मक लक्षणों में लिखित संविधान, कठोर संविधान, केंद्र तथा राज्यों में शक्तियों का वितरण, न्यायपालिका की सर्वोच्चता एवं स्वतंत्रता, द्विसदनीय विधानमंडल आदि हैं। जबकि एकात्मक लक्षणों के अंतर्गत एकल नागरिकता, राज्यपालों की राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति, आपातकाल की घोषणा, समझौतों को लागू करने में संसद की शक्ति आदि का उल्लेख किया जा सकता है। 44 क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संघीय व्यवस्था में कौन से एकात्मक तत्व पाए जाते हैं? तो आप यहाँ पर आपको काफी सारे तत्व यहाँ पर बताए गए हैं, आपको बताना है कौन से एकात्मक तत्व यहाँ पर पाए जाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपके चार, छह और सात ये आपका यहाँ पर सही दिए गए हैं। चलिए देखते हैं ये कौन से हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विकल्प डी सही उत्तर है। दिए गए सभी तत्वों में से क्रम संख्या चार, छह और सात उल्लिखित तत्व ही भारतीय परिसंघीय व्यवस्था को एकात्मक तत्व हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रम संख्या एक, दो, तीन पर उल्लिखित सभी तत्व परिसंघीय यानी कि फेडरल सिस्टम के अनिवार्य तत्व हैं। तो इन्हें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। देखिए काफी बड़ा यहाँ पर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। 45 क्वेश्चन है आपके सामने, इनमें से कौन सा भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है? आपको बताना है। देखिए सेम क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट हुआ है, इसे आपको अच्छे से समझना है। तो पूछा गया है कि भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व कौन सा है, तो इसका सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी कहता है दो, तीन और पांच। देखिए दो, तीन, पांच कौन से हैं, तो आप देख सकते हैं कौन से एकात्मक तत्व हैं। राज्यपालों की नियुक्ति, राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व और अखिल भारतीय सेवाएं, ये आपके एकात्मक तत्व हैं भारतीय संघीय व्यवस्था में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने 46, भारत में संघीय व्यवस्था से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा सही है? तो पहला कथन कहता है संविधान शासन की मूल संरचना के लिए एक संघीय व्यवस्था की प्रस्तावना करता है। दूसरा कथन कहता है एकात्मक झुकाव का उसमें सशक्त मिश्रण है। तीसरा कथन कहता है दोनों संघ तथा राज्य विधायिकाएं प्रभुता संपन्न है। और चौथा कथन कहता है विधायकीय, वित्तीय तथा न्यायिक शक्तियां संघ तथा उसकी इकाइयों के मध्य विभाजित कर दी गई हैं। आपको बताना है कौन सा यहाँ पर सही आंसर है। सही आंसर ऑप्शन बी है, केवल एक और दो कथन ही यहाँ पर सही दिया गया है।
पहला कथन कहता है संविधान शासन की मूल संरचना के लिए एक संघीय व्यवस्था की प्रस्तावना करता है, तो ये आपका यहाँ पर सही है। दूसरा कथन कहता है एकात्मक झुकाव का उसमें सशक्त मिश्रण है, ये भी आपका यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भारतीय संविधान द्वारा शासन की मूल संरचना के लिए एक संघीय व्यवस्था की प्रस्तावना की गई है, तथापि एकल नागरिकता और केंद्र की राज्यों की तुलना में अधिक शक्तियां इसे एकात्मक झुकाव प्रदान करती हैं। 47 क्वेश्चन है भारत का राष्ट्रपति। देखिए कथन कहता है भारत का राष्ट्रपति परोक्षतः निर्वाचित होता है। कारण कहता है भारत में संसदीय प्रणाली को गणतंत्रवाद के साथ जोड़ा गया है। आपको बताना है सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए है। आ ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए का यहाँ पर सही स्पष्टीकरण किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होता है। भारत की संसदीय प्रणाली को गणतंत्रवाद के साथ जोड़ा गया है जिसमें कोई आनुवांशिक शासक नहीं होता है तथा राज्य के सभी प्राधिकारी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित होते हैं। 48 क्वेश्चन है आपका, नीचे दो कथन और कारण दिए गए हैं। कथन कहता है राजनीतिक दल लोकतंत्र के जीवन रक्त हैं। कारण कहता है लोग खराब शासन के लिए सामान्यतः राजनीतिक दलों को कोसते हैं। यहाँ पर सही आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। ए और आर दोनों सही हैं, आर सही स्पष्टीकरण है ए का। यहाँ पर आप देख सकते हैं राजनीतिक दलों को लोकतंत्र का जीवन रक्त कहा जाता है क्योंकि राजनीतिक दल लोकतांत्रिक प्रणाली के अंतर्गत चुनाव में भागीदारी, सरकार का निर्माण व नागरिकों में राजनीतिक सहभागिता का सहभागिता का प्रशिक्षण एवं अवसर प्रदान करते हैं। यह भी सत्य है कि लोग खराब शासन के लिए सामान्यतः राजनीतिक दलों को कोसते हैं, इसीलिए यहाँ पर दोनों सही हैं। 49 क्वेश्चन है भारत में दलविहीन प्रजातंत्र किसके किसने प्रस्तावित किया था? सही आंसर सी और डी होगा। तो दलविहीन प्रजातंत्र के कौन समर्थक थे? महात्मा गांधी और जयप्रकाश नारायण। महात्मा गांधी और जयप्रकाश नारायण ने भारत में दलविहीन प्रजातंत्र का समर्थन किया था। ये दलीय व्यवस्था के दोषों के कारण दलविहीन लोकतंत्र एवं सहभागी लोकतंत्र के समर्थक थे। पचासवां क्वेश्चन आपके सामने है। कथन कहता है भारत की संघात्मक संरचना का मुख्य उद्देश्य इसकी बहुआयामी विविधताओं में से एक राष्ट्र का निर्माण करना और राष्ट्रीय एकता को संरक्षित करना था। कारण कहता है विविधताओं के समंजन से एक सशक्त न कि कमजोर भारतीय राष्ट्रीयता का निर्माण हुआ है। देखिए तो इसका सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी कहता है ए तथा आर दोनों अपने आप में सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है, इसे आपको ध्यान रखना है। देखिए कथन कह रहा था कि भारत की संघात्मक संरचना का मुख्य उद्देश्य इसकी बहुआयामी विविधताओं में से एक राष्ट्र का निर्माण करना और राष्ट्रीय एकता को संरक्षित करना था। कारण कहता है विविधताओं के समंजन में एक सशक्त न कि कमजोर भारतीय राष्ट्रीयता का निर्माण हुआ है। तो इन्हें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने 51 क्वेश्चन। नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण। कथन कहता है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की प्रकृति में निरंतरता एवं परिवर्तन के तत्व मूर्त रूप में पाए जाते हैं। कारण कहता है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में निम्न राजनीतिक कार्य शैलियों जैसे आधुनिक शैली, परंपरागत शैली और संत शैली के तत्व समाहित हैं। सही आंसर यहाँ पर हमें आपको बताना है, तो सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए है। ए तथा आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है, इसे आपको ध्यान रखना है। 52 क्वेश्चन आपके सामने है। कथन कहता है महिलाएं, दलित, निर्धन एवं अल्पसंख्यक समूह भारत में लोकतंत्र के सबसे बड़े दावेदार हैं। कारण कहता है भारत में लोकतंत्र अधिक आत्मसम्मान की कामना का वाहक बनकर उभरा है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए ही होगा। दोनों ए और आर सत्य है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। यहाँ पर आप देख सकते हैं महिलाएं, दलित, निर्धन तथा अल्पसंख्यक समूह भारत में लोकतंत्र के सबसे बड़े दावेदार हैं, क्योंकि लोकतंत्र उनके व्यक्तिगत अधिकारों की रक्षा कर उनके आत्मसम्मान तथा गरिमा को बढ़ाता है। 53 क्वेश्चन है भारत, देखिए 53 क्वेश्चन आपका विवादित है, इसलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। 54 क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन आप यहाँ पर देख सकते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका में सरकार की संघीय प्रणाली है, तो ये कथन आपका यहाँ पर सत्य है, सही दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अमेरिका के संविधान में संघीय प्रणाली का स्पष्ट उल्लेख है। भारत के संविधान में भारत को राज्यों का संघ बताया गया है, किंतु संविधान के प्रावधान राज्यों की अपेक्षा केंद्र को ज्यादा शक्तिशाली बनाने पर जोर देते हैं। इससे कुछ विद्वान भारत के संविधान को संघात्मक एवं एकात्मक प्रणालियों का मिश्रण मानते हैं, किंतु भारतीय संविधान एकात्मक प्रणाली का लक्षण लिए हुए मूल रूप से संघीय संविधान है, ऐसा मानना ज्यादा उचित होगा। 55 क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक भारतीय संघ राज्य पद्धति की विशेषता नहीं है? पहला कथन भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका है, तो दूसरा देखिए यहाँ पर आपका सही आंसर ऑप्शन डी होगा जो सही नहीं है। यह संघबद्ध होने वाली इकाइयों के बीच एक सहमति का परिणाम है, तो ये कथन यहाँ पर आपका सही नहीं है। बाकी सब सही दिए गए हैं। तो पहला कथन कहता है भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका है, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन किया गया है, संघबद्ध होने वाली इकाइयों को राज्य सभा में असमान प्रतिनिधित्व दिया गया है। ये सभी कथन यहाँ पर आपके सही दिए गए हैं और कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन डी यहाँ पर आपका सही नहीं दिया गया है, तो इसे आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। 56 क्वेश्चन है यहाँ पर, कथन कहता है भारतीय संघात्मक व्यवस्था को अर्ध संघात्मक कहा जाता है। कारण कहता है भारत में एक स्वतंत्र न्यायपालिका है जिसे न्यायिक पुनर्निरीक्षण का अधिकार है। आपको बताना है कौन सा यहाँ पर सही आंसर है। सही आंसर ऑप्शन बी है। ए तथा आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, तो इन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं।
57 क्वेश्चन है, कारण क्या कथन कहता है भारतीय संविधान अर्ध संघात्मक है। कारण कहता है भारतीय संविधान न तो संघात्मक है और न ही एकात्मक। सही आंसर ऑप्शन ए होगा, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है, तो इसे आपको ध्यान रखना है। 58 क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, प्रकृति में संघीय किंतु भावना में एकात्मक, तो ये आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। 59 क्वेश्चन है, भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद किसने कहा था? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, ग्रेनविल ऑस्टिन ने। भारतीय संविधान की प्रकृति संघात्मक है या एकात्मक, इसके संबंध में विद्वानों में मतभेद है। कुछ विद्वान इसे संघात्मक संविधान की संज्ञा देते हैं, जबकि कुछ विद्वान इसे एकात्मक संविधान मानते हैं। ग्रेनविल ऑस्टिन के अनुसार भारत का संविधान सहकारी परिसंघीय संविधान है, जबकि केसी वियर के अनुसार भारत का संविधान अर्ध संघीय है। सिक्सटी क्वेश्चन है आपके सामने, किसने कहा था भारत अर्ध संघात्मक राज्य है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, केसी विहियर के द्वारा ऐसा कहा गया है। 61 क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के विषय में निम्नलिखित कथन निम्न में से किसका है? भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है। सही आंसर ऑप्शन डी होगा, केसी वीहर का ये कथन है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। 62 क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नांकित में से किस एक का कथन है कि संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, बी आर अंबेडकर का ये कथन है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने यह स्वीकार किया था कि संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है तथा यह एकीकृत और संघात्मक दोनों ही है। 63 क्वेश्चन है, मिथकों और कहावतों के रूप में प्रशासन के सिद्धांतों को किसने अस्वीकार किया है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, हर्बर्ट साइमन ने। 64 क्वेश्चन है, विधि और स्वाधीनता के बीच सबसे उपयुक्त संबंध को निम्न में से कौन प्रतिबिंबित करता है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा, यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं होगी। यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं है, यह कथन विधि और स्वाधीनता के मध्य सबसे उपयुक्त संबंध को दर्शाता है। स्वाधीनता का तात्पर्य विधि की पूर्ण अनुपस्थिति कदापि नहीं है। विधि शास्त्री जॉन लॉक के अनुसार स्वाधीनता के अस्तित्व के लिए विधि का अस्तित्व जरूरी है। कानून ही स्वतंत्रता की रक्षा करता है। वे कहते हैं जहां कोई कानून नहीं है वहां कोई स्वतंत्रता भी नहीं है। 65 क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन विकास प्रशासन की अवधारणा से संबंधित है? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, W Riggs. Fred W Riggs आपके विकास प्रशासन की अवधारणा से संबंधित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं विकास प्रशासन की अवधारणाओं से फ्रेड डब्ल्यू रिक्स संबंधित हैं। अपनी प्रसिद्ध पुस्तक एडमिनिस्ट्रेशन डेवलपमेंट इंक्लूसिव कॉन्सेप्ट में उन्होंने लिखा है कि विकास प्रशासन उन कार्यक्रमों और परियोजनाओं को पूरा करने के संगठित प्रयासों से संबंधित है जो विकास में संलग्न व्यक्तियों द्वारा प्रवर्तित किए जाते हैं। 66 क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा एक चिंतक लोक प्रशासन तथा निजी प्रशासन में समानताओं का समर्थक है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, हेनरी फेयोल। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रसिद्ध प्रशासनिक चिंतक हेनरी फेयोल ने लोक प्रशासन तथा निजी प्रशासन में समानता का समर्थन किया है। इनके अनुसार अब हमारे सामने अनेक प्रकार के प्रशासन विज्ञान नहीं है, अपितु केवल एक ही प्रशासन है जिसे सार्वजनिक और निजी मामलों में समान रूप से उपयोग में लाया जा सकता है। 67 क्वेश्चन है, यदि हमारी सभ्यता विफल होती है तो यह मुख्यतः प्रशासन के ध्वस्त होने के कारण होगा। यह कथन किसने दिया था? सही आंसर ऑप्शन सी है, यह कथन डब्ल्यू बी डोनहम के द्वारा दिया गया है। 68 क्वेश्चन है, गणतंत्रीय अवधारणा से संबंधित निम्नांकित में से कौन एक सही नहीं है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, सर्वोच्च शक्ति एक राजा के समान एक ही व्यक्ति में निहित है। तो ये आपका यहाँ पर सही नहीं है। गणतंत्रीय अवधारणा क्या होती है? एक राज्य जिसमें जनता सर्वोच्च हो, सर्वोच्च शक्ति निर्वाचित प्रधान में निहित हो, एक ऐसी सरकार जो जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधियों की हो, ये आपकी गणतंत्रीय सरकार होती है। और कौन सा यहाँ पर सही नहीं है? तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही नहीं है। 69 क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से किनको विधि के शासन के प्रमुख लक्षणों के रूप में माना जाएगा? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, केवल एक दो चार को यहाँ पर विधि के शासन के रूप में माना जाएगा। पहला, शक्तियों का परिसीमन, विधि के समक्ष समानता और स्वतंत्रता और नागरिक अधिकार, ये आपके विधि के शासन के प्रमुख लक्षण हैं। नेक्स्ट है आपके सामने, देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, संवैधानिक सरकार वह है। देखिए तो यहाँ पर पहला कथन कहता है जो राज्य की सत्ता के हित में व्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। दूसरा कथन कहता है जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, केवल दो कथन यहाँ पर आपका सही दिया गया है। संवैधानिक सरकार वह है जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है, ये आपकी संवैधानिक सरकार है। यहाँ पर आप देख सकते हैं संवैधानिक सरकार में सरकार की शक्ति का स्रोत संविधान होता है। संवैधानिक सरकार व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। वस्तुतः राज्य की निरंकुश सत्ता से व्यक्तिगत स्वतंत्रता के हितों को सुरक्षित रखने के उद्देश्य से ही ब्रिटेन और अमेरिका में संविधानवाद का उदय हुआ। एक संवैधानिक सरकार में नागरिकों की स्वतंत्रताओं के संरक्षण हेतु संस्थागत क्रियाविधि भी विद्यमान रहती है। 71 क्वेश्चन आपके सामने है, परिभाषा से संवैधानिक सरकार का अर्थ है। सही आंसर ऑप्शन डी होगा, सीमित सरकार। तो संवैधानिक सरकार सीमित सरकार होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। संवैधानिक सरकार का अर्थ है सीमित सरकार। इसका तात्पर्य है कि सरकार एवं इसके तीनों अंग विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका का स्रोत संविधान है तथा ये संविधान में निहित उपबंधों के अधीन कार्य करते हैं। संविधान सरकार द्वारा अपने नागरिकों पर लागू किए जाने वाले कानूनों और नीतियों पर कुछ सीमाएं लगाता है। ये सीमाएं इस रूप में मौलिक होती हैं कि सरकार कभी भी उनका उल्लंघन नहीं कर सकती। 72 क्वेश्चन है, राज्य व्यवस्था के संदर्भ में निम्न में से किस एक को आप स्वतंत्रता की सर्वाधिक उपयुक्त व्याख्या के रूप में स्वीकार करेंगे? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, स्वयं को पूर्णतः विकसित करने के अवसर के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए 73 क्वेश्चन है, समाज में समानता के होने का एक निहितार्थ यह है कि उसमें विशेषाधिकारों का अभाव होता है। तो ये आपका यहाँ पर समानता के होने का निहितार्थ है कि वहां पर विशेषाधिकारों का अभाव होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 74 क्वेश्चन है, भारत एवं अमेरिका की राजनीतिक व्यवस्थाओं के बीच निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं समान हैं? सही आंसर ऑप्शन ए होगा, केवल तीन। राष्ट्रपति के पास पॉकेट वीटो की शक्ति है, केवल यही यहाँ पर अमेरिका और भारत के संविधान के बीच समान है। 75 क्वेश्चन है, दूसरे प्रशासनिक आयोग के कौन से प्रतिवेदन ने भारत में सुशासन की बाधाओं की पहचान की है? सही आंसर ऑप्शन बी होगा, नागरिक केंद्रित प्रशासन शासन का केंद्र बिंदु। तो ये आपका यहाँ पर सही होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 76 है, भारतीय संघवाद में विविधताओं में एकता को प्रोन्नत करने हेतु निम्न में से किन संस्थानों को आवश्यक माना गया है? सही आंसर ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी। अंतर्राज्यीय परिषद और राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग क्षेत्रीय परिषद, एकल न्यायिक व्यवस्था और अखिल भारतीय सेवाएं। तो भारतीय संघवाद में विविधताओं में एकता को प्रोन्नत करने हेतु इन सभी संस्थाओं को आवश्यक माना गया है, इन्हें आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने 77, निम्नलिखित में से किस दशक में भारत की संघात्मक व्यवस्था केंद्रीयता से संघवाद की ओर खिसकी थी? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, 1980 के दशक में। इन्हें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अभी आपका जो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट हो जाता है वो है आपका राष्ट्रीय प्रतीक। देखिए यहाँ पर आपका ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। अभी जो दूसरा चैप्टर होगा वो आपका राष्ट्रीय प्रतीक होगा, जिसे हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.